पुलिस ने अपमिश्रिक दवायों को सौधी अरब ले जा रहे चार शातिर अभ्युक्तों को गिरफ्तार किया दौरान जब रेडा की ओर से आ रही एक सफेद रंग की वैगनार गाड़ी आती दिखाए दी जिसे रोख कर तलाशी ली गई तो उसमें अभ्यूक्त कन एक शाहजान पुत्र मुकर्रम सल्मान पुत्र मुकर्रम खालिद पुत्र हनी गजाला पत्नी रजावल के कबजे से गाड़ी में रखे छे बैग जिन में अपमिश्रित न्यूफेंसाडरिल काफ सीरफ के 192 शीशी वप्रेगा बलिन कैप्सूल बरामद हुई जी कल जब शाम में देवबंध पुलिस जब चेकिंग कर रही थी वहानों की तो जब रेड़ा से देवबंध की तरफ एक वहान को जब चेक किया गया वैगनार वहान था तो उस वहान में कुछ बैक्स में हमें दवाईयां और सिरफ मिले हैं जो अभी इसमें यो जो लोग इसमें लेके जा रहे थे उनसे जब पूछा गया तो इस मैडिसन का कोई भी बिल उपलब्द नहीं करा पाए ना ही इनके पास बेजने का कोई भी लाइसेंस था और ये कहां से लेके आया थे ये भी इस बात को नहीं बता पा रहे थे तो मौके पर इसमें और इरिक्षक को ले जाते हैं जिनकी अनुमानत कीमत लगवग 12 लाख रुपए है जिसमें की 200 कुछ जो है सिरॉप मिली हैं हमें और 35,000 के आसपाच कुछ कैप्सूल मिले हैं और इसमें मुकदमा दर्ज कर आज चारो अबयुकतों को माने नियाले के समझ पेश किया जा रहा है जो वाहन है उसे भी सीज़ किया गया है और इसमें भी दिक्तारवाइब रखी है पुलिस के द्वारा कडी कारवाई की जाएगी सहारनपुर से महेश कुमार की रिपोर्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को लाइक शेयर वर सब्सक्राइब करें और फीस्बूक को पेज को फोलो करें एक सोशल मीडिया पर वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें की कुछ यूवक द्वारा एक तमंचा लेकर उसकी वीडियो को बनाया गया है इसमें थाना जनक पूरी में मुकदमा दर्श किया गया है और जो यूवक है इसकी सिनाथ कर सिग्री कायवई की जाएगी